Good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मंगलेश जो चालुक्य वंश का शासक था उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, चालुक्य वंश के बारे में हमने आपको पहले भी बताया है कि चालुक्य वंश कौन सा वंश था, ये कहाँ पर राज कर रहा था। तो जो चालुक्य राजवंश है ये दक्षिण भारत का एक प्रमुख राजवंश है और इससे संबंधित कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं। तो हम लोग हैं वो आपको चालुक्य चालुक्यों के बारे में संपूर्ण जानकारी प्रदान करेंगे। तो जो चालुक्य वंश है इसकी तीन शाखाएं थी, हमने आपको पहले भी बताया है, एक बार फिर से सुन लीजिएगा ताकि आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिएगा चालुक्यों की जैसे बादामी या वातापी के चालुक्य थे, वेंगी के चालुक्य थे और कल्याणी के चालुक्य थे, ठीक है। तो जो सबसे जो मूल शाखा थी, जो प्रारंभिक शाखा थी, वो थी आपकी वातापी के चालुक्य। तो वातापी के चालुक्य, इनकी राजधानी वातापी थी, इसलिए इनको वातापी कहा गया है। और बाद में जो वर्तमान नाम है इसका वो बादामी हो गया और बादामी के चालुक्य भी इनको कहा जाता है। तो जो वातापी के चालुक्य हैं, इनका जो संस्थापक था वो पुलकेशिन प्रथम था, जो रणराग का पुत्र था। तो रणराग वो एक सामंत था। फिर सामंतीय स्थिति से जो पुलकेशिन प्रथम है वह चालुक्यों को मुक्त कराता है और वास्तविक चालुक्यों चालुक्यों का वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन प्रथम कहलाता है। अब जो पुलकेशिन प्रथम है इसके दो पुत्र थे, कौन कौन थे? कीर्तिवर्मन प्रथम और मंगलेश, ठीक है। अब हमने कीर्तिवर्मन फर्स्ट के बारे में भी पहले वाले वीडियो में आपको अच्छे से पढ़ाया था। और अब क्या होता है कि जो जिस टाइम पे ये कीर्तिवर्मन प्रथम है, इसकी जब मृत्यु होती है तो क्या होता है कि इसका जो पुत्र होता है पुलकेशिन सेकंड, वो अल्पवयस्क होता है, अतः वह अपने छोटे भाई मंगलेश को शासक बना देता है, ठीक है। अब क्या होता है आगे चल के कि जो मंगलेश है उसमें और पुलकेशिन सेकंड में गद्दी पर अधिकार करने के लिए लड़ाई होती है, जिसमें जो मंगलेश है वह मारा जाता है और पुलकेशिन सेकंड शासक बनता है। आगे हम पुलकेशिन सेकंड के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। और हमने आपको बताया कि जो बादामी के चालुक्य हैं उनमें जो सर्वशक्तिशाली शासक था वो पुलकेशिन सेकंड था, जिसका एक प्रसिद्ध एहोल अभिलेख भी है, जिससे चालुक्यों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। और जो एहोल अभिलेख है ये रवि कीर्ति का है और रवि कीर्ति जैन आचार्य थे, संस्कृत भाषा में लिखा गया है। इसके बारे में भी हमने आपको पहले पढ़ाया है। तो ये इम्पोर्टेंट ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं, तो आपको ये वीडियोस ध्यान से देखने चाहिए, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। अब देखिएगा जो मंगलेश है ये मतलब कि भाई जो बादामी के चालुक्य वंश है, इसका शासक कीर्तिवर्मन प्रथम था और ये हमने आपको बता ही दिया है। तो जो कीर्तिवर्मन प्रथम है, इसकी मृत्यु के समय उसका जो पुत्र था पुलकेशिन सेकंड, ये अल्पवयस्क था, अतः उसके छोटे भाई मंगलेश ने पुलकेशिन के संरक्षक के रूप में चालुक्य शासन की बागडोर संभाली थी। और जो ये मंगलेश है महत्वाकांक्षी व्यक्ति था, इसने कीर्तिवर्मन की विस्तारवादी नीति को जारी रखा था। ठीक है, तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो मंगलेश है एक महान विजेता, साम्राज्य निर्माता आदि था और इसके समय में चालुक्यों की शक्ति व प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई थी। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं हम मंगलेश किस राजवंश का शासक था। तो देखिएगा, मंगलेश कीर्तिवर्मन प्रथम का भाई था और मंगलेश ने पाँच सौ सत्तानवे से पाँच सौ सत्तानवे अठानवे ईस्वी से लेके छह सौ दस ईस्वी तक राज्य किया था। और जो मंगलेश है इसके नेनूर दान पत्र, देखिएगा मंगलेश के नेनूर दान पत्र तथा महाकूट स्तंभ लेख। तो महाकूट स्तंभ लेख किसका था हमने पहले भी आपको बताया, ये कीर्तिवर्मन प्रथम का था, जिसके जिससे चालुक्यों के बारे में पता चलता है। ठीक है, तो मंगलेश के नेनूर दान पत्र तथा महाकूट स्तंभ लेख से पता चलता है कि उसने कलचुरी शासक बुधराज पर आक्रमण किया, कलचुरी नरेश युद्ध में पराजित हुआ। ठीक है, तो कलचुरी शासक कौन था? बुधराज। इसको आ, किसने पराजित किया था? मंगलेश ने। और ऐसा हमें नेनूर दान पत्र और महाकूट स्तंभ लेख से पता चलता है। अब जो ये बुधराज है ये कहाँ का शासक था? ये गुजरात, खानदेश तथा मालवा का शासक था। ठीक है, इसको पराजित करता है कौन? मंगलेश। महाकूट लेख के अनुसार मंगलेश ने उत्तर भारत की विजय की इच्छा से सर्वप्रथम बुद्ध को पराजित कर उसकी संपूर्ण संपत्ति पर अधिकार कर लिया था। यहाँ पर बुद्ध कौन है? बुद्धराज। ओके, उसके बाद विजय का धर्म स्तंभ स्थापित करने के लिए उसने अपनी माता से आज्ञा ली तथा मुकुटेश्वर नाथ के मंदिर में दान दिए। ने, नेरूर दान पत्र से पता चलता है कि बुधराज के पास गज, अश्व, पैदल पैदल सेना तथा संपत्ति भी थी, किंतु वह मंगलेश द्वारा पराजित हुआ तथा वहां से भाग गया। ठीक है, इसी प्रकार एहोल लेख में, तो एहोल लेख हमने आपको पहले भी बताया है, एहोल लेख किसका था? पुलकेशिन सेकंड का था और ये बीजापुर कर्नाटक में स्थित है और इसके जो रचयिता थे हैं वो रवि कीर्ति हैं और ये संस्कृत भाषा में है। ठीक है, तो एहोल लेख में कहा गया है कि मंगलेश ने कलचुरियों पर विजय प्राप्त की तथा उसके घुड़सवार सेना के चलने से इतनी अधिक धूल उठी कि वह पूर्वी एवं पश्चिमी समुद्रों तक छा गई थी। ठीक है, मंगलेश को दूसरी सफलता कोंकण प्रदेश में मिली। पहली सफलता तो थी उसको कलचुरियों को पराजित करना, अब दूसरी सफलता उसकी कोंकण प्रदेश पर अधिकार करना। कोंकण प्रदेश है, इसकी राजधानी रेवती द्वीप थी। पुलकेशिन के पुलकेशिन द्वितीय के एहोल लेख परवर्ती चालुक्य लेखों तथा मंगलेश के नेरूर दान पत्र से इस सफलता की सूचना मिलती है। तो जो पुलकेशिन सेकंड का एहोल लेख है और चालुक्य लेख हैं और मंगलेश का जो नेरूर दान पत्र है, इनसे मंगलेश द्वारा कोंकण पर विजय हासिल करने की सूचना मिलती है। एहोल लेख में वर्णित है कि विजय की इच्छा रखने वाले मंगलेश ने पताकाओं से युक्त अपनी सेना द्वारा रेवती द्वीप को चारों ओर से घेर लिया था। चमकती हुई पताकाओं की परछाई के समुद्र में पड़ने पर ऐसा लगता है कि मानो उसके आज्ञा पाकर वरुण की सेना तत्काल चली आई हो। परवर्ती चालुक्य लेखों से पता चलता है कि मंगलेश की सेना अत्यंत विशाल थी और वह समस्त द्वीपों पर अधिकार कर सकने में समर्थ था। उसकी सेना ने नावों का एक पुल पार कर रेवती द्वीप पर आक्रमण किया था। नेरूर दान पत्र से सूचित होता है कि मंगलेश ने चालुक्य नरेश के किसी स्वामी राज को, जो 18 युद्धों का विजेता था, मार डाला था। यह स्वामी राज कीर्तिवर्मा द्वारा रेवती द्वीप में नियुक्त किया गया था। एक उपराजा था और इसने संभवतः मंगलेश के राजा बनने पर विद्रोह कर दिया था। मंगलेश ने सफलतापूर्वक इस विद्रोह को कुचल दिया, स्वामी राज मार मार डाला गया तथा मंगलेश ने अपनी ओर से ध्रुवराज इंद्रवर्मा को रेवती द्वीप का उपराजा बना दिया। इस प्रकार कोंकण प्रदेश में उसने अपनी सत्ता पुनः सुदृढ़ कर ली थी। अब देखिएगा मंगलेश का धर्म क्या था। तो मंगलेश है ये वैष्णव धर्मानुयायी था और इसने परम भागवत, इसे परम भागवत भी कहा गया है। मंगलेश ने रणविक्रांत, श्री पृथ्वी वल्लभ जैसी उपाधियां ग्रहण की थी। तो जो मंगलेश है ये वैष्णव धर्मानुयायी था, जिस कारण इसे परम भागवत भी कहा गया है। मंगलेश ने रणविक्रांत, श्री पृथ्वी वल्लभ जैसी उपाधियां धारण की थी और यह एक महान निर्माता भी था। इसने <clears throat> इसने बादामी के गुहा मंदिरों का निर्माण पूरा करवाया, जिसका प्रारंभ कीर्ति वर्मा के समय में हुआ था। ठीक है, तो देखिएगा जो कीर्ति वर्मा के समय जो गुहा मंदिर बने थे बादामी में, उसको निर्माण प्रारंभ तो कीर्ति वर्मा के समय में हुआ था गुहा मंदिरों का निर्माण, और अब उनको पूरा कौन करवा रहा है? मंगलेश ने पूरा करवाया और इसमें भगवान विष्णु की प्रतिमा भी इसने स्थापित करवाई थी। इस अवसर पर मंगलेश ने प्रभूत दान वितरित किया, किंतु वह धर्म सहिष्णु था और उसने मुकुटेश्वर के शैव मंदिर को भी दान दिया था। ठीक है, लेखों में उसकी दानशीलता, विद्वता एवं चरित्र का की प्रशंसा की गई है। अब देखिएगा मंगलेश के अंतिम दिन।
अंत में मंगलेश को क्या देखना पड़ा ये देखिएगा। तो एहोल के लेख से पता चलता है कि उसके बड़े भाई के पुत्र पुलकेशिन अर्थात कीर्तिवर्मा के बेटे पुलकेशिन सेकंड, जो नहुस के समान उदार था, जिसकी अभिलाषा लक्ष्मी भी करती थी, ने जब देखा कि इस कारण उसका चाचा उसे ईर्ष्या रखता है तो उसने देश छोड़ देने का निश्चय किया, किंतु उसने मंत्र तथा उत्साह शक्ति से सभी ओर से मंगलेश को निर्बल कर दिया, जिसके फलस्वरूप मंगलेश को इन तीनों चीजों, अपने पुत्र को राज्य सौंपने के प्रयत्न, विशाल राज्य तथा अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ा था। ठीक है, अब देखिएगा होता क्या है कि आ, हम कह सकते हैं कि मंगलेश के जो शासन के अंत में उसमें तथा उसके भतीजे पुलकेशिन सेकंड के बीच गृह युद्ध छिड़ गया था। और जो एहोल अभिलेख है इससे पता चलता है कि पुलकेशिन के व्यस्त होने पर भी मंगलेश उसे शासन सौंपने को प्रस्तुत नहीं था। ठीक है, और वह अपने पुत्र को राजा बनाना चाहता था। मंगलेश ने अपने जो मंगलेश है उसने अपने पुत्र को युवराज बना भी दिया था। पुलकेशिन सेकंड ने मंगलेश पर आक्रमण किया और मंगलेश है उसको मार डाला था और फिर पुलकेशिन सेकंड अब शासक बनता है और चालुक्य वंश को आगे से आगे बढ़ाता चला जाता है। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने मंगलेश के बारे में जानकारी प्राप्त की। कई बार क्वेश्चन इसमें से पूछ भी लेते हैं। और यदि आप लोगों ने हमारा वीडियो, पहले वाला वीडियो जो चालुक्यों के बारे में हमने बताया था वो देखा होगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आप लोगों के पास कोई सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।